नमस्कार दोस्तों, एमआरजी चैनल में आपका स्वागत है।
तो दोस्तों आपके सामने देखो ये एक 245 Mark 3 की हाइड्रोलिक लिफ्ट को कैसे ओपन करते हैं। पूरी हाइड्रोलिक लिफ्ट को, हेड को और हाइड्रोलिक पंप को कैसे खोलते हैं। खोलते हुए का अगर वीडियो आपको देखना है तो इस वीडियो में आप कंटिन्यू बने रहिए। ये मैंने रैम सिलेंडर हटा दिया है, अभी आपके सामने रैम सिलेंडर हट रहा है जो ये आप देख रहे हो। अभी ये जो फॉर्क लीवर है इसको बाहर निकालना होगा पहले, क्योंकि इसकी जो फॉर्क पत्ती है वो पहले से अंदर फिक्स होती है। ये जिस तरह अपन मेसी स्टैंडर्ड की जो लिफ्ट होती है या डीआई की लिफ्ट होती है, उस लिफ्ट का अपन रैम सिलेंडर जिस तरह बाहर निकालते हैं वैसे इसका नहीं निकलता है। ये आपके सामने देखो, इस पत्ती को पूरा बाहर निकालना होगा इस तरह, जो अभी आपके सामने देखो मैंने निकाल दी है। अब ये रैम सिलेंडर हट गया है, अलग हो गया आपके सामने। अभी अपन दोस्तों ये फॉर्क पत्तियां हैं, इसका फॉर्क लीवर एक होता है, कंट्रोल डीसी लीवर और पीसी लीवर दोनों साथ में होते हैं। जिस तरह ये अभी आपके सामने देखो मैं हटा रहा हूँ। <coughs> इन स्प्रिंगों को बाहर निकाल लेंगे। अब अपन ऐसा करेंगे कि ये इसकी जो फर्क पत्तियों की कैम होती है, इस कैम को इस तरह बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालोगे तो ये आपके सामने बिल्कुल फर्क बाहर आ जाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी लोगों के कमेंट भी आए हैं 245 की लिफ्ट पे कि malaram जी इसका सेटिंग कैसे होता है वो बताएं। अभी मैंने ये वीडियो आप लोगों को दिया है कि इसकी लिफ्ट को खोलते कैसे हैं। तो ये देखो आपके सामने ये ख़राब है, ये भी ख़राब है और ये भी देखो बहुत लूज है, इसको भी मैं चेंज करने वाला हूँ। इसका ये सारा सामान है ये चेंज होगा, इसके रोलर भी है, पूरा सामान चेंज करेंगे। अब इसको बाहर, ये रोलर है देखो ये, इसको भी चेंज कर देंगे, इसको बाहर निकाल देते हैं और ये चेंज भी कर देंगे। तो अब अपन ये एक तो हटा दी है, अब दूसरी को भी बाहर निकालते हैं। ये इस तरह ये अपने को दोनों साथ में निकालनी होती है। और वापस भी फिटिंग करोगे तो अपने को पहले इस फॉर्क पत्ती को अंदर डालने के बाद वापस फिटिंग करना होता है इस लीवर असेंबली के रोलर के ऊपर। यहाँ रोलर आएगा, वो अंदर वाला छोटा रोलर है, वो बड़ा रोलर उस तरफ है और छोटा इस तरफ। इसमें दो तरह के छोटे मोटे रोलर आते हैं, ठीक है ना। ये अभी अपन इस तरह इसको मतलब फिटिंग भी वापस करोगे तो इस तरह करके इसको फिटिंग करना है। और ये बाहर भी निकाल दी, ये भी निकाल दी, मैंने सब कुछ आपके सामने दिखा दिया, आपने अभी देखा है। अब अपन ये तो सारा सामान देख लिया कि इसको कैसे खोलते हैं। आप इसी तरह इसको खोल सकते हो। अगर आर्म शाफ्ट को भी बाहर निकालते हो तो वो डीआई की तरह ही होती है, आप निकाल सकते हो। अब अपन ऐसा करते हैं कि इस कंट्रोल वाल को यानी हाइड्रोलिक लिफ्ट पंप असेंबली को पूरा खोलते हैं। ये आपके सामने अभी मैंने लॉक निकाल के पत्ती हटा ली है। <coughs> अभी अपन इसको कंट्रोल वाल को खोलते हैं। ये खुद भी अपन खोल के रिपेयरिंग कर सकते हैं, अन्यथा अगर ना हो तो कोई बात नहीं, जो ये हाइड्रोलिक लिफ्ट का काम करते हैं लेथ मशीन वाले, तो उनके पास जाकर अपन इस हाइड्रोलिक पंप को रिपेयरिंग करवा सकते हैं। तो दोस्तों आप वीडियो देखते रहिए, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी कि इस हाइड्रोलिक पंप को भी ओपन कैसे करते हैं। ये आपके सामने देखो, मैंने कंट्रोल वाल को बॉडी को हटा दिया है। अभी अपन इस कंट्रोल वाल को बाहर निकालेंगे तो इसका पीछे से एक ये लॉक निकालना होता है। जैसा कि अपन डीआई की या मेसी की लिफ्ट करते हैं उसमें ये लॉक निकालने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये लॉक निकालने के बाद इसका कंट्रोल वाल बाहर की तरफ आएगा इस तरह। ये अभी देखो पीछे से लॉक निकाल दिया मैंने और ये कंट्रोल वाल इस तरफ बाहर आ गया है। ये पूरा का पूरा कंट्रोल वाल आपके सामने है, ये बिल्कुल ये देखो, ठीक है ना। अगर ये ख़राब भी होता है तो इसको चेंज करने के लिए पूरा कंप्लीट कंट्रोल वाल आएगा और चेंज भी <coughs> हो जाएगा। अभी देखो ये कंट्रोल वाल की कुछ गाइडें हैं और वो भी आपके सामने बाहर आ रही है। इस तरह ये फिटिंग होती है और इस तरह बाहर आती है। तो दोस्तों ये पूरा अपन ने देख लिया है इसको कंट्रोल वाल को कैसे खोलते हैं और कैसे रिपेयरिंग होता है। तो अब आप इससे आगे इसका जो फिटिंग और लिफ्ट हाइड्रोलिक सेटिंग का वीडियो देखना है तो एमआरजी चैनल पे बने रहिए। एक सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद।
ये लो पुरानी यादें, और ये रही और पुरानी यादें, और ये है साथ का सफ़र। दोस्तों, एक नया वीडियो हर सोमवार शाम को छः बजे अपने चैनल पर आप लोगों को देखने को मिलेगा।